तो भाई यहाँ पर जो मैंने एसबीआई कार्ड में इतना पैसा लगाया है ऊपर ऊपर के लेवल भाई 1100 तक के लेवल में मैंने पैसा फंसा के रखा हुआ है। एंड अब देख लो भाई ये हालत ऐसी हुई है भाई, मतलब क्या ही पूछे भाई, 940 के आसपास जो इस समय शेयर ट्रेड कर रहे हैं, मेरे तो भाई पैसा यहाँ पे बर्बाद हो गया। अब भाई बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है कि भाई यहाँ पे एवरेज करूँ या फिर छोड़ दूँ, होल्ड करूँ या भाई एग्जिट करके निकल जाऊँ। इतना लॉस हो रहा है, इतना लॉस हो रहा है, मैं खुद भी नहीं बता सकता कितना लॉस हो रहा है। तो गाइस देखो, अगर आपकी भी इस टाइप की कोई दिक्कत है ना, तो सबसे पहले तो नीचे कमेंट कर दो किस प्राइस पे आपने इस शेयर को लिया है। अगर मेरे कहने पे भी लिया है, क्योंकि मेरे को पता है, मेरे को मैंने भी ज्वाइंट मेंबरशिप जो है कंसिडर जो अगर जिसने भी किया हुआ है तो उसको पता होगा मैंने भी ये शेयर दिलवा रखा है एंड काफ़ी ऊपर पे आपने लिया हुआ है, मेरी वजह से लिया हुआ है, I know that and I comment कि हाँ चलो कोई बात नहीं, बट मैं ही आपका जो है भाई लॉस रिकवर करवाऊंगा, तो टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। वीडियो को शांति से पूरा देखना है आपको गाइस, ठीक है। मैं मान के चल रहा हूँ कि आप मेरे ही मेंबर हैं एंड आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। अगर कोई मान लो कोई बंदा मेरे को पहली बार देख रहा है आप में से, तो वीडियो को शांति से पूरा देख लेना, क्योंकि मेरा स्टाइल सबसे अलग है बताने का चीज़ों को। तो सबसे पहले मैं बता दूं भाई, वीडियो सेक्शन में ऑलरेडी मैंने Metal sector के ऊपर वीडियो अपलोड कर दी है, तो यहाँ पे मैंने भाई बता दिया है Tata steel, JSL, JSW steel, SAIL, Hindalco, coal, Vedanta limited, MOIL, NMDC, इन सब का जो है मैंने टारगेट प्राइस दिया हुआ है, स्टॉप लॉस दिया हुआ है एंड एवरेज कहाँ पे करना है वो सब बताया हुआ है, कितना टाइम के लिए होल्ड करना है एंड साथ साथ में क्या न्यूज़ है जो पोटेंशियल देती है Metal sector को फिलहाल में, तो वो सब जो है इस वीडियो में मैंने कवर किया हुआ, आप जगह चेकआउट कर सकते हैं इस वीडियो को, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है गाइस। और गाइस तो पहले थोड़ी सी चीज़ें समझ लेते हैं, उसके बाद सारे टारगेट वगैरह की भी बात कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एंड uh, अब तक मैं मान के चल रहा हूँ आपने नीचे कमेंट कर दिया है कि किस लेवल पे लिया है, ठीक है, ताकि मेरे को आइडिया लग जाए तो मैं आपके कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा कि आपको ये करना चाहिए, ठीक है। मैं मान के चल रहा हूँ आपने जो है नीचे कमेंट कर दिया है। अभी देखो हुआ क्या था, कुछ नहीं हुआ था भाई, कार्लाइल आर्म जो है उसने अपने 5.1% स्टेक इन एसबीआई में जो एसबीआई कार्ड में जो थे उसको सेल कर दिया था, ठीक है। अब फॉर द रीजन बीइंग जो भी होगा इनका रीजन हमें नहीं जानना, हम इंटरेस्टेड नहीं है, बट इसी के चलते जो है अराउंड 4 या 5% की गिरावट यहाँ पर जो है स्टॉक में देखी गई थी। तो अभी जो है जिन्होंने भी ऊपर पे लेके रखे हैं, ठीक है, तो आपको ज़्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है, हम इसमें तीन टुकड़ों में जो है पैसे लगाएंगे, ठीक है। जो ऑलरेडी ऊपर पे लेके रखे हैं आप जो है तीन टुकड़ों में इसमें एवरेज करेंगे। कैसे करेंगे, किस स्टाइल पे करना है, किस लेवल पे करना है, कितना करना है, मैं सब बताऊंगा, ठीक है। आपको बिल्कुल टेंशन लेनी है। देखो अब सबसे पहली बात तो स्टॉप लॉस लेने का मतलब बनता नहीं है यहाँ पे। क्यों नहीं बनता है, रीजन ये है भाई, देखो ऑलरेडी आप इतना हाई पे लेके रखे हुए हैं, अगर निकलना है तो अभी तक आप निकल चुके होते हैं या फिर अभी करंटली निकल लो तो ही बेहतर है, क्योंकि और नीचे जाएगा और स्टॉप लॉस भी हिट करवाओगे तो कम से कम यहाँ से आपका अगर मैं देखूं मोटा मोटा तो अराउंड 15-20% का आपका लॉस होने वाला है, जहां तक मुझे लग रहा है। और एसबीआई कार्ड जैसे शेयर में 15-20% का लॉस लेके निकलना आई डोंट थिंक बहुत ही स्मार्ट डिसीजन है, ठीक है। तो पर्सनली मुझे क्या लगता है, हमें एवरेज करना चाहिए एंड इसको जो है अपने मीडियम टर्म के लिए लेना चाहिए। अराउंड 3 मंथ्स का इसमें टाइम दो, मेरे को ही टाइम दे दो इतना 3 मंथ्स का, ठीक है। 3 मंथ्स के अंदर अंदर आपका सारा का सारा पैसा रिकवर भी हो जाएगा, प्लस प्रॉफिट भी हो जाएगा, ठीक है। अब कैसे कैसे क्या करना है वो समझ लेते हैं फटाफट।
बट उससे पहले यार मैंने आप लोग के लिए एक Telegram Channel बनाया, रुको स्किप मत कर देना, बिल्कुल भी बहुत इंफॉर्मेटिव यहाँ पे चीज़ बनाने वाला हूँ। सबसे पहले डेट देखो, मई थर्टी वन को जो है ये कॉल दी थी मैंने, कौन सी लॉन्ग टर्म कॉल दी थी कि भाई देखो बाई इंफीबीम एवेन्यू फोर्टी फाइव पे, तो मई थर्टी वन मतलब समझ लो ये जून की स्टार्टिंग आप मान लो, ठीक है। तो वही अभी जो है कितना हुआ है, बाईस से तेईस जून हुआ है, ठीक है, अभी तेईस दिन हुए हैं लगभग। और ट्रेडिंग सेशन में देखो तो ट्रेडिंग में भी यहाँ से जो है सैटरडे संडे हटा दो तो यहाँ पे वैसे ही चले गए दिन, बट हम गिन लेते हैं, चलो तेईस दिन है, ठीक है, एक महीना भी नहीं हुआ अभी। एंड यहाँ पे मैंने फोर्टी फाइव रुपीज़ पे दिलवाया था एंड मैंने लिख भी दिया था एंड मेरे पे फोर्टी शेयर्स है ये भी मैंने बता दिया था, जो साढ़े तीन परसेंट के लॉस पे थे, ठीक है। तो मेरे से ज़्यादा ही कमा रहे होंगे जिन्होंने यहाँ पे खरीदा है, है ना, तो साढ़े तीन परसेंट मेरे से पे। तो आज ही आज में देख लो भाई, आज ही आज में जो इसमें जो है यहाँ पे ट्वेंटी वन परसेंट का जो है मतलब कि आप मान के चलो यहाँ पे 21 परसेंट जो है यहाँ पे रिटर्न मिल रहे हैं एक महीने के अंदर अंदर ही, वो भी उनको जिन्होंने मेरे साथ लिया था। अगर आपने भाई ये नई कॉल पे लिया था जिसमें मेरा साढ़े तीन परसेंट का लॉस था, तो इसमें भी प्लस साढ़े तीन जोड़ लो तो खुद ही देख लो भाई, twenty one, twenty two, twenty twenty four, twenty four, twenty five percent के आसपास। तो एक महीने में पच्चीस परसेंट रिटर्न मिल रहे हैं भाई हमें इंफीबीम एवेन्यू में। एंड आज ही आज में देखोगे तो अराउंड बारह तेरह परसेंट के आसपास भी भाग चुका है ये शेयर। तो इस टाइप की कॉल्स आपको फ्री में यहाँ पे मिलती रहती हैं, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं इसको। एंड uh, पसंद आता है तो ज्वाइन कर सकते हैं। क्या करना है, Vizu Stock Market Hints जाके सर्च कर लीजिए, बस सिंपल आपको ये चैनल मिल जाएगा जिसमें थ्री के से ऊपर तुम्हारे भाई के सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, ठीक है। और uh, जाइए फटाफट से ज्वाइन करिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस यहाँ पे मैं पहले दिखा देता हूँ, मैंने SBI card की यहाँ पे जो है बता दिया था, ये देखो आई जस्ट now bought वाला है। देखो जून 18 को मैंने बोला था कि I just now I just now bought S B I card share at 994, ठीक है। 994 पे जो है मैंने पहली एंट्री ली थी एंड यहाँ पे लिख भी दिया था very small amount, I will add more if it come more down, I will tell when I am adding target, I will tell when I will exit, ठीक है। मैं बता भी देता हूँ यहाँ पे कि हाँ भाई मैं अब एग्जिट करने वाला हूँ। तो मैंने यहाँ पे साफ साफ ये बात लिखी थी कि भाई मैं 994 पे जो है इसको परचेज कर रहा हूँ एंड यहाँ पे मैंने जैसे परचेज किया था देखो तो मैंने लिख भी दिया था कि अगर नीचे आता तो मैं और खरीदूंगा, इसमें एवरेज कर लूँगा। तो आज ही आज मैं जो है यहाँ पे मैं दिखा भी देता हूँ, मैंने जो है यहाँ पे लिया भी है। एंड ये देखो आज ही सुबह सुबह की है नौ बज के सत्रह एम पे मैंने जो है लिया है इसको नाइन फाइव फोर पे, ठीक है। अभी मैं मानता हूँ और नीचे चला गया नाइन फोर सिक्स के आसपास इस समय शायद ट्रेड हो रहा है। तो जब भी आप वीडियो देख रहे हैं एक बार नीचे कमेंट करके बताओ इस समय कहाँ पे ट्रेड हो रहा है। तो फिलहाल तो नाइन फोर सिक्स पे ट्रेड हो रहा है, तो मैंने नाइन फाइव फोर पे भी जो है दोबारा एंट्री ली है। तो आप समझ सकते हैं मेरी दो एंट्रीज ऑलरेडी जा चुकी हैं। तो इसमें मैंने बता रखा है कि भाई देखो किसी भी शेयर में आपको टेन परसेंट से ज़्यादा, चलो चार्ट ही खोलते हैं हम सीधे। तो गाइस यहाँ पे मैंने चार्ट खोल दिया, ठीक है, आप सबके सामने ये चार्ट है। एंड फिलहाल 944 आ गया है, ठीक है, 946 से भी नीचे उठ के 944 आ गया है इस समय। तो ओके ये क्या कर दिया मैंने, हाँ अब सही है। अच्छा देखो यहाँ पे मैंने क्या कहा है भाई, किसी भी शेयर में 10% से ज़्यादा नहीं डालना है अपनी ओवरऑल कैपिटल का। तो मेरा पोर्टफोलियो जैसा है भाई वन लाख रुपीज़ का हो चुका है, ठीक है, पहले सत्तर हज़ार का था, अभी वन लाख का हो चुका है।
एंड uh, यहाँ पे जो है भाई देखो वन लाख में मेरा जो है दस परसेंट मतलब कि मैं दस हज़ार जो है किसी शेयर में डाल सकता हूँ। तो मैं इस शेयर में भाई दस से पंद्रह हज़ार डालने के लिए पंद्रह हज़ार डालने के लिए भी तैयार हूँ, क्योंकि मुझे पता है, मुझे कन्विक्शन है इस शेयर पे ये कैसा शेयर है, ठीक है। आप भी जानते हैं अच्छे से लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बढ़िया शेयर है। एंड uh, उसी के माध्यम से मैं इसको देख के चल रहा हूँ, बट स्टिल मैं ऐसा मान के चलता हूँ कि भाई दस हज़ार डालने हैं फिलहाल, ठीक है। बाकी पाँच हज़ार मेरा वो खुद का डिसीजन होगा, that will be my personal decision. But जैसा मैं भाई बोलता हूँ दस परसेंट आप जो है मैक्स टू मैक्स डालिए किसी शेयर में, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है अभी, तो सबसे पहले तो मेरे ऑलरेडी इसमें जो है चार हज़ार आठ सौ रुपये जो है खर्च कर चुका है, मतलब ये अराउंड पाँच हज़ार रुपये का मेरा खर्चा आ चुका है। बचे हैं मेरे पास पाँच हज़ार रुपये। इसमें अब जो है मैं दो नीचे पे और एवरेज करने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले देखो कोई खरीदना चाहता है, अभी एक स्पोर्ट लेवल पे ही खड़ा है एक तरह से ये, अगर आप इसको थोड़ा चेक करना चाहें तो यहाँ पे ये दिख सकता है आपको, एक स्पोर्ट लेवल पे ही है। तो चाहो तो स्मॉल क्वांटिटी यहाँ पे एक्यूमुलेट करिए, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो खरीदना चाहते हैं या फिर एवरेज करना चाहते हैं, आपने यहाँ यहाँ कहीं भी लिया है ना, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहला एवरेज करना है, करंट मार्केट प्राइस पर थोड़ा सा एवरेज करिए, या फिर कोई न्यू एंट्री लेना चाहता है थोड़ा सा एंट्री ले लीजिए, बल्कि अराउंड आप मान के चलो अगर दस परसेंट लगाना है आपको तो दस परसेंट में से करंट मार्केट प्राइस पर आप जो है तीन परसेंट उठा लीजिए, ये मेरी रिकमेंडेशन रहेगी, ठीक है। आपने यहाँ पे और जैसा आपका एवरेज करने का सीन है, एवरेज करने वाले अपने लेवल ध्यान से सुन लें। सबसे पहले करंट मार्केट प्राइस पर आप लोग एवरेज करेंगे या फिर फ्रेश एंट्री लेंगे, उसके नीचे को अगर लुढ़कता ही है तो एक इंपॉर्टेंट इसका जो है सपोर्ट बन के आएगा फिर दैट विल बी नौ सौ बारह रुपये। नौ सौ बारह इसका बहुत प्यारा सपोर्ट बनने वाला है एंड मे बी पॉसिबल यहीं से एक बाउंस बैक ले लें। तो देखो अब जिसने यहाँ पे एवरेज कर लिया, मतलब आज जिसने एवरेज कर लिया है, फिर आज जिसने एंट्री ले ली है, तो अगर आपने कम एंट्री ली है यहाँ पे, ठीक है, करंट मार्केट प्राइस पे, तो आप 912 पे भी दोबारा एंट्री लेंगे, ठीक है। कितनी क्वांटिटी लगानी है ये मैं बता देता हूँ भाई। देखो तीन परसेंट आप ऑलरेडी लगा चुके हैं, इसके बाद यहाँ पे आप जो है तीन परसेंट और लगा देंगे, करेक्ट, गॉट माई पॉइंट, ठीक है। नौ सौ बारह पे तीन परसेंट ऑलरेडी लगा, और लगा देंगे, तो यहाँ पे जो आपकी सिक्स परसेंट क्वांटिटी खत्म हो चुकी है, बची आपके पास ऑलरेडी चार परसेंट। चार परसेंट कहाँ पे लगानी है अगर फर्दर गिरावट होती है, ठीक है। तो एवरेज करने वाले भी ध्यान से सुनो, आपको पहला एवरेज सीएमपी पे, दूसरा एवरेज नौ सौ बारह पे, और तीसरा एवरेज कहाँ पे करना है गाइस आपको, तीसरा एवरेज हम लास्ट जो मान के चलेंगे जहाँ पे मैक्स टू मैक्स ये गिर सकते हैं, and that will be around somewhere. तो देखो आप सबके सामने मैं लेवल निकाल रहा हूँ, कोई ऐसा नहीं है मैंने पहले से लेवल निकाले हूँ, ठीक है। ये मैक्स टू मैक्स गिरावट मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, दैट इज एट सिक्स एट आप मान के चलिए, ठीक है। तो आठ सौ, ओके, एट सिक्सटी से लेके एट सेवेंटी के बीच में यहाँ पे जो आप अपना थर्ड एवरेज करेंगे। पर्सनली मैं भी यहाँ पे जो है एवरेज करूंगा। सबसे पहले जो है मैंने ऑलरेडी कर दिया है नाइन फोर्टी, सॉरी नाइन फिफ्टी एट के आसपास। अब मैं जो अगला एवरेज करूंगा 912 पे, उसका अगला एवरेज करूंगा 860 से 870 के बीच में जब ये जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके मैं अपने पैसे डालने वाला हूँ। तो मैंने जैसे बताया भाई मेरे पास पाँच हज़ार रुपये हैं, तो नौ सौ बारह पे मैं अपने दो हज़ार रुपये ऑर्डर लूँगा, मतलब वही दो शेयर्स और परचेज करूंगा एंड उसके बाद तीन शेयर मैं परचेज करूंगा यहाँ पर आठ सौ साठ से आठ सौ सत्तर की रेंज में। आपको लग रहा होगा यार इतने कम शेयर्स परचेज कर रहा है ये वो, क्योंकि मेरा पोर्टफोलियो मैं अपने हिसाब से चलूंगा ना यार, आपका पोर्टफोलियो बड़ा होगा, आपका होगा पोर्टफोलियो दस बीस लाख का, तो आप अपने हिसाब से भाई काम करिए उस चीज़ पे, ठीक है। मैं अपने हिसाब से काम करूंगा जैसा मेरा पोर्टफोलियो है। मेरा पोर्टफोलियो छोटा है एक लाख रुपए का, तो भाई मैं अपने हिसाब से यहाँ पे जो एंट्री वगैरह लूंगा, ठीक है। तो आई होप आप ये चीज़ समझ रहे हो। अब भाई बात करते हैं टारगेट की। हमने नीचे तो बात कर ली भाई कहाँ कहाँ पे खरीदना है एंड यहीं यहीं तक जो है मेरे को गिरावट लगती है। काफ़ी लोग का एक कन्फ्यूजन था एंड काफ़ी लोगों ने मेरे को पर्सनल मैसेज किया कि भाई ये सात सौ रुपये तक जाएगा क्या शेयर। पता नहीं आप किसकी वीडियो देख के आए हैं या पता नहीं किसकी न्यूज़ सुन के आए हैं या पता नहीं कहाँ का आप आर्टिकल ब्लॉग वगैरह पढ़ कर आए हैं कि जिसने आपको बता दिया भाई ये शेयर सात सौ तक जाएगा। गाइस फिलहाल मुझे ऐसा कोई पोटेंशियल इसमें नहीं लगता कि भाई मैं बोल दूँगा ये शेयर सात सौ तक जाएगा। अगर लकीली ये कभी भी सात सौ तक गया तो भाई उससे पहले इतने बायर्स एक्टिव होंगे ना इसमें। सात सौ आप देख रहे हैं भाई, सात सौ की रेंज में निकालता हूँ एक समय, एक सेकंड हो गई, यहाँ पे मैं सात सौ निकाल के दिखाता हूँ आपको कहाँ पे बनता है सात सौ। सात सौ इज समवेयर ये, आप समझ रहे हैं इतना डाउन। तो गाइज इतना डाउन आए उससे पहले यहाँ पे ना इतने सारे स्पोर्ट्स हैं जहाँ पे बायर्स बैठे हुए हैं, वो आराम से इसको इसी इन्हीं प्राइस से जो ऊपर को ले जाएंगे एंड ऊपर की जर्नी दोबारा कंटिन्यू करेंगे। क्योंकि देखो सबसे पहली बात इसमें कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं थी, न्यूज़ बस इतनी थी कि किसी ने अपने शेयर बेच दिए तो लोग डर गए एंड पैनिक में आके सब लोग ने सेल कर दिया, ऑपरेटर ने भी गेम खेल दिया एंड अपनी भोली गाय या फिर भोली जनता जिनको बोलते हैं हम नए नए निवेशक, तो वो भी भाई इसको लॉस में लेके निकल रहे हैं यहाँ पे। तो ये चीज़ हो रही है जिसकी वजह से भाई ये एस बी आई कार्ड गिर रहा है और एज सच कोई रीज़न नहीं है, कोई इनका मतलब ऐसा नहीं हुआ है कि भाई कोई फ्रॉड हो गया है या फिर इनकी कंपनी में कुछ झोल हो गया है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो भाई हमें डरने की जरूरत नहीं है। तो इतना तो मुझे नहीं लगता कि भाई कभी भी ये सात सौ तक का आपको दोबारा दिखेगा। वो भाई मौके चले गए जब ये सात सौ पे हुआ मिला करता था, सात सौ से आठ सौ तक गया था, हज़ार तक गया था, अब वो मौके चले गए हैं, ठीक है। अब भाई बात करते हैं पहले टारगेट की। तो भाई यहाँ से अगर सी एम पी से मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेरा टेन परसेंट का जो है मैं टारगेट लेके चल रहा हूँ, जो कि है वन जीरो फाइव जीरो, ठीक है। यहाँ पे मैं निकाल के भी दिखा देता हूँ ये वाला टारगेट, जस्ट सेकेंड, ये देखो वन जीरो फाइव जीरो करेक्ट वही वाला, ठीक है। जो ये गैप डाउन इसने करा है, एक ना एक बार गैप फिल जरूर करेगा ये, ठीक है। तो वन जीरो फाइव जीरो मैं इसका पहला टारगेट देता हूँ एंड जो अभी सी एम पी से भी आप देखेंगे तो टेन परसेंट के रिटर्न पे आप आपको मिल जाएगा। टेन परसेंट से भी ज़्यादा ही है, नाइन फोर फोर चल रहा है ना, तो मैं साढ़े नौ सौ से कंपेयर करके देख रहा हूँ, ठीक है। साढ़े नौ सौ से आपका टेन फिफ्टी वाला जो लेवल्स है आराम से आपको टेन परसेंट यहाँ पे मिल जाएगा गाइस।
ओके, तो अभी अगले target की बात करते हैं, ठीक है। तो मैं पर्सनली यहाँ पे एग्जिट करूँगा कुछ शेयर, ठीक है। तो जैसा मैंने बताया यहाँ पे मैं अपना जो है टोटल टेन परसेंट डालूंगा, ठीक है। टेन परसेंट जैसे मैंने डाला तो यहाँ पे जो है टेन फिफ्टी पे मैं जो अपना फाइव परसेंट एग्जिट करूँगा, फाइव, या फिर मैं अपना जो है थ्री परसेंट के आसपास एग्जिट करूँगा, ठीक है। थ्री परसेंट ही आप मान के चलिए, फाइव परसेंट तो नहीं करने वाला मैं। टेन फिफ्टी पे थ्री परसेंट में एग्जिट करूंगा, जो कि होगा हमारे पास, अ, टेन परसेंट का target. और अगर और नीचे आ जाता तो, तो वो टेन परसेंट नहीं बनेगा, फिर तो वो बारह पंद्रह परसेंट के आसपास बन जाएगा, ठीक है। उसके ऊपर मैं भाई प्ले करूंगा एंड, अ, फिर जो है मेरे को लेवल दिख रहा है इसमें आता हुआ टेन फिफ्टी के बाद का ये लेवल बता रहा हूँ, ठीक है। टेन फिफ्टी के बाद इसमें जो है ग्यारह सौ आपको बहुत आराम से बहुत प्यार से जो है जाता हुआ दिख जाएगा ये शेयर। एंड, uh, मैं इतना नहीं बता सकता कि कितने टाइम में आएगा ये ग्यारह सौ वाला target, बट हाँ, टेन फिफ्टी वाला जो target है आपका, आपको तीन महीने के अंदर अंदर जो है ये target भी आपको देखने को मिल जाएगा। ग्यारह सौ का थोड़ा टाइम ले सकता है, uh, थोड़ा मतलब हाँ ले सकता है, बिल्कुल ले सकता है। तो कितना ले सकता है वो तो भाई समय बताएगा, बट मैं Telegram पे अपडेट करता रहूँगा जैसे जैसे, या फिर target वगैरह थोड़ा चेंज वगैरह होता है कुछ भी तो Telegram पे अपडेट कर दूंगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो जैसे ये ग्यारह सौ को पार करता है उसका एक इस पर हर्डल होगा, बहुत इंपॉर्टेंट हर्डल ग्यारह सौ चालीस का, ठीक है। बहुत लोग भाई ग्यारह सौ चालीस में फिर से सेल करने की कोशिश करेंगे, बट मैं एक चीज़ बता दूं, इस बार ग्यारह सौ चालीस को अगर वॉल्यूम के साथ पार किया तो सेल मत करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि ऑलरेडी भाई एक बार, दो बार, तीन बार रेजिस्टेंस से फेस कर चुका है। अगर इस बार जाता है ऊपर बट वॉल्यूम हो, ठीक है, ऐसा ऐसा जो है बड़ी बड़ी ग्रीन, मतलब वॉल्यूम हो, बड़ी बड़ी कैंडल बनी हो यहाँ पे वॉल्यूम पे, तो अगर वॉल्यूम होगा एंड वॉल्यूम के साथ क्रॉस कर रहा होगा ग्यारह सौ चालीस को, तो कई लोग वहाँ पे सेल करेंगे, तो एक प्राइस सेक्शन यहाँ से बन सकता है, ऐसे करके थोड़ा सा रिट्रेस करके एक बाउंस ले सकता है, ठीक है। तो ग्यारह सौ चालीस इसका अगला target है, बट पर्सनली मैं जो मतलब थ्री परसेंट मैंने यहाँ पे एग्जिट किया है, कहाँ पे थ्री परसेंट मैंने यहाँ पे एग्जिट करा है, ठीक है, नौ सौ, टेन फिफ्टी पे, ये मैं बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद तीन परसेंट मैं एग्जिट करूँगा ग्यारह सौ चालीस पे, क्योंकि हो सकता है यहाँ से नीचे आ जाए, ठीक है, बट वॉल्यूम के साथ क्रॉस किया तो नहीं सेल करूंगा, वॉल्यूम के साथ क्रॉस नहीं कर रहा होगा तो भाई ऑब्वियसली तीन परसेंट मैं निकाल दूंगा। उसके बाद बचेगा मेरे पास चार percent and that will be for my long term. मुझे जो भरोसा है इस शेयर पे इतना कि भाई ये पंद्रह सौ से दो हज़ार की रेंज में जाना चाहिए शेयर, इतना इनका मतलब कि आपस में अगर मैं देखूं इनके काम वाम तो भाई ये शेयर मुझे आराम से दो हज़ार जाता हुआ दिख रहा है। आने वाले दो से तीन साल के अंदर मुझे जो है ये शेयर दो हज़ार तक का जाता हुआ दिख रहा है। चलो दो हज़ार नहीं, फॉर द सेफ्टी पर्पज मैं पंद्रह सौ बोल देता हूँ, ठीक है, पंद्रह सौ तक जो है ये शेयर जाएगा आने वाले से दो से तीन साल के अंदर अंदर। पर्सनली जो मैं चार परसेंट इसको होल्ड करूँगा ये वाला, इसमें मैं बिल्कुल भी भाई कहीं पे भी छेड़छाड़ नहीं लूँगा, बस अपने रखे रहूँगा। जैसे ही मेरे को मौका मिलता है कि हाँ भाई अब इसमें कुछ बुरा हो रहा है हो रहा है तब मैं एग्जिट कर दूंगा, वरना मैं एग्जिट ही नहीं करने वाला हूँ इस शेयर का, ठीक है। तो चलो अब रुकते हैं कहीं पे। मैं I hope सब कुछ मैं आपको समझा पाया हूँ। एंड हाँ ये तो मैंने दिखाई नहीं भाई, आर एस आई को देख लो एक बार, मैकडी, हाँ मैकडी थोड़ा सा वीक है अभी तो, अभी तो मैंने कहा नीचे के दो लेवल, ठीक है, दो नीचे के दो लेवल पे फोकस करना, खरीदना है तो खरीदना है। उसके बाद भाई अगर मैं आर एस आई की बात करूँ, आर एस आई भाई थर्टी के नीचे जा रहा है, जो कि क्लियरली शो करता है भाई, अगर थर्टी से नीचे गया तो ये ओवरसोल्ड जोन में चला जाएगा, फिर थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा, बट उसके बाद जो है बाउंस लेगा ना ये वाला शेयर, बहुत ऊपर जाने वाले है, इसमें रफ्तार बहुत आएगी, इतनी आएगी भाई आप पकड़ नहीं पाएंगे इस शेयर को फिर दोबारा। तो अभी मौका है, आपको खरीदना चाहिए, आपको लेना चाहिए, आपको खरीदारी करनी चाहिए। बढ़िया शेयर है, मेरी तरफ से रिकमेंडेशन हमेशा रहेगी इस शेयर के लिए। एंड जितना नीचे आए उतना हमारे लिए बेहतर है, मैं तो कहता हूँ, ठीक है। तो चलो अब रोकते हैं वीडियो को, तब तक के लिए बाय बाय। होस्ट दोस्त विशाल सुशील टाटा।